नमस्कार दोस्तो मैं मुके सर्मा और आप देख रहे हैं मुके स्टक चैनल दोस्तो मैं आज आपको बहुत ही इंपोर्टेंट सेटिंग बताने जा रहा हूं फोन सेटिंग जो की आपको बहुत ही ज्यादा परसंद आएगी तो दोस्तो बने रहे हैं मेरी इस वीडियो के आपको नीचे आना है, accessibility पर क्लिक करना है, इस पर क्लिक करने के बाद, अब आप देखेंगे नीचे, power button, end calls, आपको इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे, अब ये option on हो गया, इस option को on होने के बाद में, अब आप जब भी call काटेंगे, तो आपको mobile screen पर जाने की यह उतनी है, power button को ए दोस्तों ये बहुत ही important option है, आप इसको जरूर यूज करना, और ये daily आपके यूज में रहेगा और बहुत ही अच्छा option है, अब दोस्तों दूसरा option के बारे में बात करते हैं, फिर आपको setting पर जाना है, फिर वही पर accessibility पर जाना है, आज मैं इसी के बारे में बताने जा र ये आपको दिख रहा है, आप इस पर जैसे click करेंगे तो ये dark हो जाते हैं, ये देखिए, मैं off कर दिया, अब इसको on किया तर dark हो गया, अगर आपको dark रखना है, dark रख सकते हैं, आप इसको on करके रखिए, dark रहे जागा, दूसरी setting है display size, आपको display का size क्या रखना है, वो ये बढ़ा सकते हैं, जैसे कि आप preview में देख रहे हैं, ये छोटा हो गया उपर, और छोटा करना है, और छोटा हो जाएगा, अब ये बिलकुल छोटा हो गया, तो आप ये अपने हिसाब से size को कर सकते हैं, जैसे कि कोई बुज़ूर्ग लोग होते हैं, उनको कम दिखता ह तो वो अपने हिसाब से size को बढ़ा सकते हैं, और कम कर सकते हैं, आप बीच में रखिए, ये default size है, तो ये ये भी बहुत important setting है, आप इसको भी use कर के देख सकते हैं, बहुत important setting है, बैग जाएंगे, font size, अगर आपको font size बढ़ाने की जरुत पढ़ रही है, कुछ पढ़ना है, और वो छोटा है, तो आप इसको font size को बढ़ा सकते हैं, और इसको बढ़ा रहने दीजिए, आप अपने साब से size को set कर सकते हैं, कि जो भी test आपको दिखेगा, वो बढ़ा दिखेगा, ये देखि कर लिया, और छोटा कर सकते हैं, तो ये normal size है, मैं इसी को default size है, इसी को रहने देता हूँ, आप अपने इसाब सेट करके देखिए, बहुत ही useful function है, ये, next setting है दोस्तो camera, कि जब भी हम कहीं जाते हैं, तो कोई गटना गटित होती है, तो हमको उसको तुरंत capture करने के लिए camera को, screen को on करना होता है, फिर camera डूनना होता है, तो उसमें काफी time हमारा waste होता है, अब आप क्या कर सकते हैं, इस function से, directly आप camera on कर सकते हैं, जैसे की, camera पर click किया, setting, आप भी camera की setting में जाएंगे, तो आपको एक option दिखाई देगा, quick capture, double tap the power button, to open the camera, जैसे आप इसको on करेंगे, यह off मिलेगा, आपको, आपको on करना है, आप इसको on करेंगे, तो तुरंत आपका camera on हो जाएगा, अगर screen आपकी lock रहेगी, तब भी आपका camera on हो जाएगा, दो बार किलिक करना है, आपको दो बार जलिल्दी प्रेस करना, बटन जाएगा, तो दोस्तों, इस तरीके से, आप बहुत ही आसानी से, यह सब setting कर सकते हैं, और अपनी mobile को अपने हिसाब से develop कर सकते हैं, तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह video परसंद आई होगी, वीडियो परसंद आई हो तो channel को subscribe करें, वीडियो को like करें और share करें, चलिए दोस्तों, चलते हैं, मिलते हैं अपनी next video मैं, तर तकले नमश्कार